आर हेल्थ प्रस्तुत करता है बनस्पति जगत की एक नई जानकारी दोस्तों नमस्कार दोस्तों बनस्पतियों का हमारे जीवन में बड़ा महत्तु है ये पीड़ पोधे, ये फूल, ये सब किसी ने किसी बिमारी की दवा है बशाओ सकता इस बात की है कि हम इनके बारे में जाने, इन्हें पहचाने और रोग मुक्त होने का प्रयास करें आर हेल्थ के दोरा कुछ ऐसा ही प्रयास किया जाता है दोस्तों ये चैनल ही बनस्पतियों के आउशदिय गुनों पर आधारित है और इसमें हम बिभिन प्रकार के बनस्पतियों के आउशदिय गुनों से आपको परचित कराते हैं आज इसी कड़ी में प्रसुत है कि अमरूद का पत्ता केल मुहासे के साथ साथ इसकिन रोगों में कितना लाबकारी साबित होता है और इन रोगों में हमें ये अमरूद के पत्ते का इस्तेमाल कैसे करना चाहिए दोस्तों मैं हूँ राजिश्वर मदुकर और आप इस समय देख रहे हैं हमारा चैनल आर हेल्थ दोस्तों अमरूद के पत्ते सिहत के लिए कितने फाइदे मंद होते हैं आप में से कम ही लोग जानते होंगे दोस्तों अईरुवेद के अनुसार अमरूद की पत्तियों में बिभिन प्रकार के औशदी गुन पाये जाते हैं जो हमारे शरीर को स्वस्त रखने में महतपॉण भून का निभाते हैं इसलिए अमरूद के पत्ते को कम नहीं आकना चाहिए अमरूद के पत्ते के फायदे जानने के लिए इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिये दोस्तों सदियों से अमरूद के पत्तों को आउशद के रूप में उपियोग किया जा रहा है अगर आप अमरूद के पत्तों का पानी पीएंगे तो आपको अद्भूत फायदे मिलेंगे अमरूद के पत्तों में बिटामिन, मिनरल, माइक्रो और बिटामिन सी के साथ साथ तमाम ऐसे गुण पाये जाते हैं जिन को प्राप्त कर हम सब स्वस्त जीवन बितीत कर सकते हैं इसके अलावा अमरूद के पत्तों में एंटी आक्सिडेंट, एंटी एंफिलेमेटरी और एंटी बैक्रियर गून भी पाये जाते हैं जो स्वास्त के लिए बहुत ही आवश्यक होते हैं तो आईए चलिए अमरूद के पत्तों के बारे में हम लोग बीधिवत और पूर्ण जानकारी आज प्राप्त करते हैं हम चलते हैं कारिकम के अगले पायदान की और लेकिन उसके पहले आप से निवेदन की दोस्तों अगर आज तक आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये कारिकम दोस्तों अमरूद के पत्ते में ऐसा तत्व होता है जिसका सेवन करने से पाचन तंत्र मजबूत होता है अम्रूद के पत्तों में एंटी बैक्टिरियल गुण पाया जाते हैं जो पाचन प्राणड़ी को बुष्ट करने में बहुत ही सहयोग करते हैं दोस्तों अम्रूद के पत्ते में वैसे तो तमाम गुण होते हैं लेकिन इस वीडियो में आपसे कुछ खास खास रोगों के बारे में हम आपसे बात कर रहे हैं अमुरूत के पत्तों में पाय जाने वाले एंटिवायतिक गुड डाईविटीज में लाब पहुँचाते हैं इसके अलावा अमुरूत के पत्तों में फेनुलिक योगीक होता है जो रक्त सरक्रा के इसतर को नियंतरित करने में मदद करता है दोस्तों आपको जानकर के आश्चर होगा कि अमरूद के पत्तों का सेवन करने से कैंसर में फाइदा हो सकता है क्योंकि अमरूद के पत्तों में एंटी कैंसर गुन भी पाये जाता है अगर नेमित रूप से अमरूद के पत्तों से बना हुआ काढ़ा पिया जाए तो इससे लाब मिलता है दोस्तों इसकिन के लिए तो अमरूद का पत्ता समझे वरदान है अमरूद के पत्तों में एंटी एजिंग गूर पाया जाते हैं अगर इसका नियमित रूप से सेवन किया जाए तो इसकिन की जुरियों से भी हमें निजात मिल सकती है दोस्तों ये स्क्रीन पर इस समय जो अमरूद का पत्ता देख रहे हैं अमरूद के इन पत्तों में एंटी सेप्टिक गूड भरपूर मात्रा में पाये जाता है जो मुहा से बलेक स्पार्ट पिमपल्स हटाने में कारगर होता है इसके अलवा अमरूद के पत्तों को पीस कर इसके पेस्ट को पिमपल्स और बलेक स्पार्ट पर अगर लगाये जाए तो काफी लाब मिलता है दोस्तों इसकिन से समंधित समस्या के लिए इसका काड़ा पीना तो आवशक है ही साथ ही अगर अमरूद के पत्तों का पेस्ट बना करके और मुहा से और काले धबों पर लगाये जाए तो काफी लाब मिलता है दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि प्रकिर्ट के इस अनमोल वरदान को आप सब अपना कर रोगमुक्त होने का प्रियास करेंगे ये पत्ते बिभिन रोगों की दवा है और बिभिन रोगों में हम इसका इस्तिमाल करके स्वस्त जीवन प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों ये थी अम्मरूद के पत्ते के बारे में एक जानकारी कि अम्मरूद का पत्ता मुहासे, काले दबे और इसकीन डोगों में कितना लाबकारी है अब अनुमत दीजिए अपने दोस्त राजिश्वर मधुकर को दोस्तों जल्दी ही हमाएंगे किसी नए ग्यानवर्दक के वीडियो के साथ आप देखे रहे हमारा चैनल आर हिल्थ